Hello dosto welcome to my youtube channel love Gupshup. I hope you are very well. दोस्तों, इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ जो फुद्दू लड़के होते हैं, मतलब कि जो दिखने में अच्छे नहीं होते हैं, इस टाइप के लड़कों से लड़कियाँ कैसे पट जाती हैं। दोस्तों, आपने पार्क, मेट्रो, बस वगैरह में देखा होगा कि लड़की एकदम अच्छी खासी होगी, लेकिन भाई उसके साथ जो लड़का होगा ना, वो एक नंबर का फुद्दू होगा या देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। दोस्तों, ऐसा सभी केसेस में नहीं होता, लेकिन जनरली हम लोगों ने देखा है। तो दोस्तों, इस video में मैं इसी बारे में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, एक्साइटेड, लेट्स गेट स्टार्टेड. तो दोस्तों, चलते हैं सबसे पहले पॉइंट की तरफ। सबसे पहला पॉइंट है चैटिंग वेल। दोस्तों, आपने बहुत से लड़कों को देखा होगा, इवन अपने दोस्तों को भी देखा होगा, जिनको खाली लड़की का व्हाट्सएप नंबर मिल जाए या फेसबुक आईडी मिल जाए जो रियल हो, उस पर वो लड़की को इजीली सेट कर लेते हैं। और भाई वो सेट ऐसे कर लेते हैं क्योंकि उनको चैट करने का सही तरीका मालूम होता है। अब भाई चैट करने के भी बहुत से तरीके होते हैं। अब भाई जो सीधा लड़का होता है ना, वो लड़की को हाय हेलो मैसेजों में यही सब लिखता है। और भाई लड़कियों का मैसेज बॉक्स ना ऐसे मैसेजों से भरा होता है यार, कसम से भाई। तो भाई लड़की हाय हेलो का रिप्लाई किस किस को करेगी यार। लेकिन भाई कुछ फुद्दू बंदे ऐसे होते हैं जिनका दिमाग कुछ ज्यादा ही चलता है। भाई एग्जाम्पल के लिए आपने अपनी क्लास में ही देखा होगा यार, स्कूल वगैरह में देखा होगा, जो लड़के फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हैं दिखने में कतई फुद्दू लगते हैं, लेकिन भाई मार्क्स देखोगे ना उनके 90, 95, 85 ऐसे ही आते हैं। तो भाई इन फुद्दू बंदों का दिमाग औरों से कुछ टेढ़ा ही चलता है और इनके मैसेज भी कुछ टेढ़े ही होते हैं। एग्जाम्पल के लिए उसने लड़की को मैसेज कर दिया, ma'am I am your patient, मैं दिल का मरीज हूँ, मैम आपसे मेरी अपॉइंटमेंट थी और आपने कहा था कि व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना। और भाई ऐसे मैसेज का लड़कियां रिप्लाई जनरली कर देती हैं। तो भाई ऐसे ऐसे धीरे धीरे बात आगे बढ़ जाती है, उन फुद्दू बंदों के टेढ़े दिमाग के टेढ़े मैसेज काम कर जाते हैं, वो लड़की पटाने में कामयाब हो जाते हैं। भाई चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ, जो है with girl zone in school and tuition. भाई आपने स्कूल और ट्यूशन के लड़कों को देखा होगा, खासकर ट्यूशन के लड़कों को, हाथ में एक कॉपी होगी और साथ में एक लड़की होगी जो बहुत स्मार्ट होगी, और भाई उस लड़की के साथ जो लड़का होगा ना, वो भाई एक नंबर का फुद्दू होगा। तो भाई ऐसे फुद्दू लड़कों से लड़कियां इसलिए पट जाती हैं, ऐसे फुद्दू लड़के लड़कियों का ट्रस्ट जीत लेते हैं, क्योंकि भाई लड़की के लिए वो अनजान नहीं होते। दूसरी बात, वो लड़का लड़की के साथ ट्यूशन वगैरह आता जाता रहता है और वहां उनकी अच्छी खासी बातचीत होती रहती है। और यहाँ पर अगर उस लड़की की सेटिंग कहीं भी नहीं है तो भाई 99.9 चांस ये है कि वो लड़की उससे आसानी से सेट हो जाएगी, चाहे वो भाई फुद्दू हो या फिर दिखने में kam smart हो। बस भाई उसको ऑफर मानने की देरी है और बंदी उसकी हो जाएगी। भाई अब चलते हैं थर्ड पॉइंट की तरफ, जो है टू मच कॉन्फिडेंस लेवल। दोस्तों कुछ लड़के ऐसे होते हैं जिनका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई होता है। ये लड़के ज्यादा फिक्र नहीं करते, आई I mean ये ज्यादा टेंशन वगैरह नहीं लेते, मतलब यार ये एकदम मुंहफट टाइप के होते हैं जो सीधा लड़की से जाकर बात कर लेते हैं। और ये लड़के ज्यादा सोचते नहीं है कि लड़की हाँ कहे या ना कहे, ये सीधा लड़की से जाकर बात कर लेते हैं। और भाई लड़कियां भी यही पसंद करती है कि लड़का सीधा आकर उनसे बात करे। मतलब भाई इन लड़कों को किसी चीज की टेंशन नहीं होती, बनी तो बनी, नहीं तो अब्दुल घनी। अब भाई ये लड़के दिखने में कैसे भी हो डजेंट मैटर, बस यहाँ पर इनका कॉन्फिडेंस लेवल काम कर जाता है। प्लीज भाई चैनल सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन दबा दो अगर आपने नहीं दबाया तो, प्लीज भाई प्लीज। भाई चलते हैं फोर्थ पॉइंट की तरफ, girls between 16 to 19 years old. भाई आपने देखा होगा, चलो भाई मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक 17 साल की लड़की है और एक 20 साल की लड़की है, ये दोनों ना बेस्ट फ्रेंड है। लेकिन जो 20 साल की लड़की है ना उसका बॉयफ्रेंड है, और जो 17 साल की लड़की है ना उसका बॉयफ्रेंड नहीं है। और भाई ये बेस्ट फ्रेंड है, मतलब पक्के वाले बेस्ट फ्रेंड है यार, मतलब एक दूसरे के साथ बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं ये। और जो 20 साल वाली लड़की है ना उसके बॉयफ्रेंड की कॉल वगैरह आती रहती है, और जो भाई 17 साल वाली लड़की है ना उसके सामने 20 साल वाली लड़की अपने बॉयफ्रेंड से बात करती रहती है, यार खाना खा लिया, क्या खाया, good morning, good evening, good afternoon. तो भाई ये दोनों बेस्ट फ्रेंड है, आपस में टाइम स्पेंड करते हैं। तो भाई 17 साल वाली लड़की को धीरे धीरे एहसास होने लगता है कि उसका भी कोई बॉयफ्रेंड होना चाहिए जिससे वो भी अपनी आप बीती किसी को सुना सके। अब भाई उसको साथ में कंपनी ऐसी मिल रखी है। अब भाई जाहिर सी बात है तुम्हारे सामने कोई गाजर का हलवा खा रहा होगा तो तुम्हारा भी तो मन करेगा यार खाने का। तो भाई ऐसी सिचुएशन में अगर 17 साल वाली लड़की को कोई ऑफर टेक दे, वो चाहे दिखने में कितना भी बड़ा फुद्दू हो, कम स्मार्ट हो, उसको चलेगा, वो 99.9% हाँ ही करेगी। सब्सक्राइब कर लो भाई, नोटिफिकेशन दबा दो। चलते हैं भाई फिफ्थ पॉइंट की तरफ, जो है मौके पर चौका मारने वाले लड़के। भाई कुछ लड़के होते हैं जो मौका हाथ से नहीं जाने देते और मौका मिलते ही उस पर खड़े उठते हैं, चाहे वो दिखने में kam smart हो या फिर दिखने में फुद्दू हो। भाई ये कभी भी मौका नहीं जाने देते। एग्जाम्पल के लिए एक ऑफिस है और उसमें बहुत सारी लड़कियां हैं, जिसमें से एक लड़की अपना लंच लाना भूल गई है या किसी कारणवश वो लंच नहीं लाई है, और जो ऑफिस में मौके पर चौका मारने वाला बंदा है उसे पता चल चुका है कि ये बंदी लंच नहीं लाई है आज, और भाई वो लंच लाया भी होगा ना तब भी वो यूं बोलेगा यार आज मैं लंच लाना भूल गया। तो भाई जैसी लंच टाइमिंग होगी तो वो लड़की से बोलेगा यार मैं बाहर जा रहा हूँ लंच लेने, क्या तुम्हारे लिए कुछ लाना है? तो भाई जाहिर सी बात है यार लड़की नहीं लाई है तो लड़की बोल देगी यार मेरे लिए ये ले आना, मेरे लिए वो ले आना, मेरे लिए राजमा चावल ले आना। तो भाई उस लड़के की ये ट्रिक यहाँ पर काम कर जाती है और 2-3 दिन बाद ऐसे लड़के ऑफिस वगैरह इंस्टीट्यूट की छुट्टी होने के बाद लड़की से बोलते हैं यार आज ऑफिस में कितना काम था यार, मैं थक गया यार। भाई यहाँ पर वो बहाना ढूंढ रहे होते हैं और बातों बातों में बोल देते हैं बाय the way आज मैं फलानी जगह जा रहा हूँ। भाई वो उसी फलानी जगह का नाम लेते हैं जहाँ पर लड़की का घर होता है। तो भाई लड़की भी उनसे बोलती है अच्छा वहां जा रहे हो यार, वहां तो मेरा घर है। तो भाई लड़का बोलता अच्छा तुम्हारा घर है, मुझे तो पता ही नहीं था, तो चलो आज मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ वहां तक। तो भाई लड़कियां सोचती है बस वगैरह रिक्शा वगैरह में धक्के खाने से बढ़िया इसके साथ चली जाऊंगी। तो यहाँ पर लड़के की बात बन जाती है। और भाई ऐसा एक दो बार होता है तो लड़का लड़की का ट्रस्ट जीत कर मौके पर चौका मार देता है और लड़की को ऑफर मार देता है और लड़की 98% हाँ कर देती है। तो भाई इन सब वजहों से, इन सब तरीकों से फुद्दू लड़के और जो दिखने में स्मार्ट नहीं होते या दिखने में kam smart होते हैं वो लड़कियां इजीली pta lete hain। भाई I hope ये video आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो video को लाइक कर देना और इस तरह की मजेदार वीडियोस और देखना चाहते हो तो, तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना ताकि video का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और शेयर वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं करते हो, video को शेयर वगैरह कर दिया करो यार, व्हाट्सएप पर शेयर कर दिया करो भाई, प्लीज कर दो यार। और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। मिलते हैं भाई नेक्स्ट video में, बाय बाय।